ये पेपर है आपकी वार्षिक परीक्षा सत्र 2023-24 कक्षा 9 विज्ञान का पेपर है और ये पेपर किसी स्टूडेंट ने मुझे व्हाट्सएप पर भेजा है। अगर अभी तक आपके डिस्ट्रिक्ट में साइंस का पेपर नहीं हुआ तो ये वाला पेपर आप तैयार कर सकते हैं। इस पेपर से काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं वो आपको आपके ज़िले में आपके साइंस के पेपर में सेम टू सेम देखने को मिलेंगे। तो पूरा पेपर है वो आपको एक बार अच्छे से तैयार करना है और इस पेपर से आप एक अच्छा स्कोर साइंस के पेपर में कर सकते हैं। तो वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है और इस वीडियो के अंदर मैं आपको साइंस का ये पूरा पेपर बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन है आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन दे रखे हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन दे रखा है आपके कि पदार्थ की वह अवस्था कौन सी है जिसमें इसका आकार और आयतन है दोनों निश्चित होता है। तो उस अवस्था का नाम क्या है? तो उसमें ए ऑप्शन आपका सही होगा, ठोस यानी सॉलिड। उसके बाद में दूसरा प्रश्न है आपके कि निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक का एक उदाहरण है? तो इसमें यौगिक कौन सा है? बी ऑप्शन हो जाएगा आपके जल यानी वाटर। और तीसरा प्रश्न है कि अमोनियम सल्फेट है, इसका जो अणुसूत्र है अणुसूत्र है वो आपको बताना है, तो इसमें ए ऑप्शन आपका सही होगा। और क्वेश्चन नंबर चार है कि नाइट्रिक अम्ल यानी एच एन ओ थ्री है उसका अणुभार आपको बताना है, तो इसमें हो जाएगा तिरसठ यू. उसके बाद में नेक्स्ट है आपके पांचवा प्रश्न कि जो सोडियम है उसका सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निम्न में से कौन सा है? तो इसमें सी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। और क्वेश्चन नंबर छः है कि कोशिका का शक्तिगृह यानी पावर हाउस वो क्या होता है? आपके माइटोकॉन्ड्रिया होगा। और उसके बाद में कोशिका में केंद्रक की जो खोज है वो किसने की थी? तो केंद्रक की खोज किसने की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने। ओके। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर आठ है आपके कि मनुष्यों के द्वारा सुनी जाने वाली सर्वे आवृत्ति है उसकी परास क्या होगी, उसकी रेंज क्या होगी? तो इसमें ए ऑप्शन आपका सही होगा। और क्वेश्चन नंबर नौ है आपके कि पृथ्वी की सतह पर किसी व्यक्ति का जो भार है वो साठ न्यूटन है, तो चंद्रमा की सतह पर व्यक्ति का जो भार है वो क्या होगा? तो इसमें तीस न्यूटन होगा यानी बी ऑप्शन आपका सही होगा। उसके बाद में प्रश्न संख्या दस है कि वेग में परिवर्तन की दर, तो वेग में परिवर्तन की दर आपके त्वरण होगी। और क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि गतिज ऊर्जा का मान निर्भर करता है, तो द्रव्यमान और वेग दोनों पर। और क्वेश्चन नंबर बारह है कि शक्ति का मात्रक, तो शक्ति का मात्रक होता है आपके वाट। उसके बाद में नेक्स्ट है प्रश्न संख्या तेरह है आपकी कि फ्लोएम ऊतक का मृत भाग है, तो इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा। और प्रश्न संख्या चौदह है कि पादपों में फ्लोएम का क्या कार्य है, तो फ्लोएम क्या करता है आपके खाद्य सेवन का कार्य करता है, तो इसमें बी ऑप्शन आपका सही होगा। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि विभज्योतक के कोशिकाओं में अनुपस्थित होता है, तो इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही ऑप्शन आपको बताना है। और प्रश्न संख्या सोलह है आपकी कि न्यूटन की गति का प्रथम नियम कहलाता है, तो इसमें चार ऑप्शन है, कौन सा प्रथम नियम होगा वो आपको बताना है। उसके बाद में रिक्त स्थान वाले प्रश्न है, जिसमें पहला प्रश्न है कि कोलाइड एक मिश्रण है और दूसरा है कि ऋणावेशित कण है उनको क्या कहते हैं। तीसरा प्रश्न है समस्थानिकों के समान होते हैं लेकिन भिन्न होते हैं। और क्वेश्चन नंबर चार है कि कोशिका की आत्मघाती थैली है उसको क्या कहते हैं। और पांचवा है कि जाइलम मृदा से और तथा का संवहन करता है। और प्रश्न संख्या छः है कि प्रति इकाई समय में वस्तु के द्वारा तय की गई दूरी है वो क्या कहलाती है। उसके बाद में आपके वेरी शॉर्ट क्वेश्चन दे रखे हैं, अति लघुत्तरात्मक प्रश्न दे रखे हैं, यौगिक किसे कहते हैं। और चार नंबर है द्रव्यमान संरक्षण का नियम लिखिए। पांचवा प्रश्न है नारियल का रेशा किस ऊतक का बना होता है। प्रश्न संख्या छः है कि गुरुत्वीय त्वरण क्या होता है। उसके बाद में अति लघुत्तरात्मक प्रश्न सेकंड दे रखे हैं, जिसमें प्रश्न संख्या सात है कि निम्न यौगिकों के आणविक द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। तो एक तो है सी ओ टू, एक है आपके सी एच थ्री ओ एच और तीसरा है एन एच थ्री और चार नंबर है आपके एच टू ओ। उसके बाद में आठवां प्रश्न है गुरुत्वाकर्षण है उसका सार्वत्रिक नियम है वो आपको लिखना है। और उसके बाद में प्रश्न संख्या नौ दे रखा है आपको कि किसी वस्तु के द्रव्यमान तथा भार में अंतर लिखिए। और दसवां प्रश्न है किसी ध्वनि की तरंग दैर्ध्य तथा आवृत्ति है उसको परिभाषित करना है। उसके बाद में लघुत्तरात्मक प्रश्न दे रखे हैं, जिसमें प्रश्न संख्या ग्यारह है कि निम्नलिखित तापमानों को सेल्सियस इकाई में परिवर्तित करना है, जिसमें 300 केल्विन है और दूसरे में 573 केल्विन है, तीसरे में 373 केल्विन है। उसके बाद में प्रश्न संख्या बारह है कि गर्मियों में घड़े का जो जल है वो ठंडा क्यों होता है। और दूसरा प्रश्न है गर्मियों में किस तरह के कपड़े पहनने चाहिए। और प्रश्न संख्या तेरह है कि निम्नलिखित को उदाहरण सहित समझाइए, जिसमें संतृप्त विलयन है, शुद्ध पदार्थ है और कोलाइड है, तो तीनों को उदाहरण सहित समझाना है। उसके बाद में प्यारे बच्चों प्रश्न संख्या चौदह है आपके कि किसानों के लिए पशुपालन प्रणाली है वो किस प्रकार लाभदायक है। और प्रश्न संख्या पंद्रह है कि गति के तृतीय नियम को उदाहरण सहित समझाइए। और प्रश्न संख्या सोलह है आपके कि स्विंग को परिभाषित कीजिए। और दूसरा न्यूमेरिकल क्वेश्चन है कि एक गाड़ी का द्रव्यमान पंद्रह सौ केजी है, यदि गाड़ी को वन पॉइंट सात मीटर सेकंड के स्क्वायर के ऋणात्मक त्वरण यानी अवमंदन के साथ विराम अवस्था में लाना है तो गाड़ी तथा सड़क के बीच चलने वाला जो फोर्स है, जो बल है वो कितना होगा। और प्रश्न संख्या सत्रह है कि निम्नलिखित को परिभाषित कीजिए, जिसमें परमाणु क्रमांक है, समभारिक है और द्रव्यमान संख्या है। और प्रश्न संख्या अठारह है थॉमसन के परमाणु मॉडल की व्याख्या कीजिए। और दूसरा है चाल और वेग में अंतर लिखिए। और प्रश्न संख्या बीस है कि किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा क्या होती है, इसका व्यंजक लिखिए। और दूसरा है कि किसी घर में एक महीने में ऊर्जा की दो सौ पचास यूनिट व्यय हुई है और यह ऊर्जा जूल में कितनी होगी। उसके बाद में निबंधात्मक प्रश्न है।
जिसमें प्रश्न संख्या 21 है कि निम्नलिखित यौगिकों के नाम लिखिए, जिसमें पहला है सी ए सी ओ थ्री यानी कैल्शियम कार्बोनेट, और दूसरा है के एन ओ थ्री यानी पोटेशियम नाइट्रेट, और तीसरा है A L two S O four, और उसके बाद में कोष्टक, उसके बाद में तीन, और चार नंबर है सी ए सी एल टू यानी कैल्शियम क्लोराइड। उसके बाद में प्रश्न संख्या बाईस है कि प्रोकैरियोटिक तथा यूकैरियोटिक कोशिका में अंतर लिखिए, और दूसरा प्रश्न है पादप कोशिका का स्वच्छ और नामांकित चित्र बनाइए। और तेईसवां प्रश्न है कि पौधों में वाष्पोत्सर्जन के कार्यों का उल्लेख कीजिए। और सेकंड है तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन का नामांकित चित्र बनाइए। प्रश्न संख्या चौबीस है कि एक रेलगाड़ी विरामावस्था से चलना शुरू करती है और पाँच मिनट में बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा का वेग प्राप्त कर लेती है। यदि त्वरण एक समान है तो ज्ञात कीजिए कि त्वरण रेलगाड़ी द्वारा तय की गई दूरी। तो दोनों में एक में तो त्वरण ज्ञात करना है, एक में रेलगाड़ी के द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात करनी है। उसके बाद में निबंधात्मक प्रश्न सेकंड है यानी इजी टाइप क्वेश्चन है, जिसमें प्रश्न संख्या 25 है, निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए। एक तो है आपके प्लेस्टिड और दूसरा है माइटोकॉन्ड्रिया। इसके अथवा में प्रश्न है कि निम्न पर टिप्पणी लिखिए, जिसमें एक तो है केंद्रक और दूसरा है आपके गोल्जी उपकरण। तो दोनों में से एक क्वेश्चन करना है आपको। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके प्रश्न संख्या 26 कि संवहन ऊतक को परिभाषित कीजिए और जाइलम तथा फ्लोएम ऊतक में अंतर लिखिए। और इसके अथवा में प्रश्न है कि संयोजी ऊतक को परिभाषित कीजिए और ये कितने प्रकार के होते हैं समझाइए। प्रश्न संख्या 27 है, पराध्वनि क्या होती है, इसके अनुप्रयोग आपको लिखने हैं। और अथवा में प्रश्न है ध्वनि का अनुरणन क्या होता है, इसे कम करने के जो उपाय हैं वो आपको बताने हैं। प्रश्न संख्या 28 है कि अंतरा फसलीकरण किसे कहते हैं, इससे होने वाले लाभ बताइए। और इसके अथवा में प्रश्न है कि आनुवंशिक फेरबदल क्या है और कृषि प्रणालियों में यह कैसे उपयोगी है। तो ये पूरा पेपर आप देख सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए।